हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SHIVA online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए स्पेशल GENERAL KNOWLEDGE के 10 क्वेश्चंस, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में 10 क्वेश्चंस होंगे जो कि डिफेंस की तैयारी करने वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप भी कर रहे हैं डिफेंस की तैयारी तो आपके लिए ये क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके लिए। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो में केवल 10 क्वेश्चंस हैं जो कि डिफेंस की GENERAL KNOWLEDGE से संबंधित हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 1, सेना दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो यहाँ पे सेना दिवस से दोस्तों तात्पर्य है थल सेना दिवस, मतलब इंडियन आर्मी डे कब मनाया जाता है? तो सेना दिवस मनाया जाता है दोस्तों, ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए 15 जनवरी, ऑप्शन बी 16 दिसंबर, ऑप्शन सी 19 दिसंबर एंड ऑप्शन डी 26 जनवरी। तो दोस्तों सेना दिवस जो है वो मनाया जाता है 15 जनवरी के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 1 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए 15 जनवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर 2, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी स्थित है। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी दोस्तों हिंदी में बोलते हैं हम एनडीए के लिए, जिसकी फुल फॉर्म होती है नेशनल डिफेंस एकेडमी। तो नेशनल डिफेंस एकेडमी कहाँ पर स्थित है, मतलब राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है आपके option A Khadakwasla, option B Nagpur, option C Chennai and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 2 का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए खड़गवासला। जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यानी कि एनडीए नेशनल डिफेंस एकेडमी खड़गवासला में स्थित है। तो क्वेश्चन नंबर 2 का correct answer option A Khadakwasla. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 3, उत्तराखंड राज्य की सीमा किन देशों से जुड़ी है? उत्तराखंड राज्य की सीमा किन देशों से जुड़ी है? तो ऑप्शन है आपके तिब्बत और चीन, ऑप्शन बी तिब्बत और नेपाल, ऑप्शन सी तिब्बत और पाकिस्तान एंड ऑप्शन डी नेपाल और पाकिस्तान। तो उत्तराखंड की जो सीमा है दोस्तों वो तिब्बत और नेपाल देशों से मिलती है। तो क्वेश्चन नंबर 3 का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी तिब्बत और नेपाल। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 4, विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ पर स्थित है? विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन हैं आपके option A Delhi, option B Kolkata, option C Chennai and option D इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ पर स्थित है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी कोलकाता। तो विक्टोरिया मेमोरियल दोस्तों कोलकाता में स्थित है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का correct answer option B Kolkata. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, उन्नीसवां दो हज़ार बाईसवां उन्नीसवां दो हज़ार बाईस का राष्ट्र एशियन खेल कहाँ खेला जाएगा? मतलब उन्नीसवां खेल जो होगा 2022 का वो कहाँ पर खेला जाएगा? तो सबसे पहली बात तो ये है कि एशियन गेम्स 2022 में होने वाले हैं। कौन से गेम्स होंगे? उन्नीसवें गेम होंगे ये, और कहाँ पर खेले जाएंगे? तो ये खेले जाएंगे दोस्तों हांगझो में। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी हांगझो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे सबसे पहले। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल दस क्वेश्चन हैं, जिनमें से पाँच पाँच क्वेश्चन हो चुके हैं और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो दोस्तों आपके लिए वीडियो को लास्ट में करना क्या है कि कमेंट करके आपके लिए बताना है कि आपके इन दस क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चन सही हैं जो आपके लिए पहले से ही पता थे। तो सभी के लिए बताना है कि दस क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही निकले। तो इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है उसके लिए भी आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन से। तो इस पीडीएफ का मैं लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स, शून्यकाल की अवधि लोकसभा में कितनी होती है? तो दोस्तों लोकसभा में एक शून्यकाल होता है जिसकी अवधि कितनी होती है, मतलब कितने टाइम का शून्यकाल लोकसभा में होता है। तो ऑप्शन है आपके आधे घंटे का, ऑप्शन बी तीन घंटे का, ऑप्शन सी एक घंटे का, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी एक घंटा। जी हाँ दोस्तों, शून्यकाल की अवधि एक घंटे होती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, लोकसभा का नेता होता है। लोकसभा का नेता होता है, तो लोकसभा का नेता कौन होता है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए उपराष्ट्रपति, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी राष्ट्रपति एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो लोकसभा का नेता होता है दोस्तों प्रधानमंत्री। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये वीडियो खास करके जो डिफेंस के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है और उसमें इसमें मैंने अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आपके लिए लिए गए हैं जो कि डिफेंस की जैसे कि आर्मी, RPF, नेवी इस तरह की जो भी नौकरी हैं उनमें ज़्यादा से ज़्यादा ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर ऑप्शन बी प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, हवा में नाइट्रोजन की मात्रा है, हवा में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है? तो ऑप्शन हैं आपके इक्कीस परसेंट, ऑप्शन बी अट्ठाईस परसेंट, ऑप्शन सी अठहत्तर परसेंट एंड ऑप्शन डी सत्तावन परसेंट। तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी सेवेंटी एट परसेंट, मतलब अठहत्तर परसेंट। जी हाँ दोस्तों, हवा में नाइट्रोजन की मात्रा होती है अठहत्तर परसेंट। तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी अठहत्तर परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन, ध्वनि की आवाज़ को किस स्केल पर मापा जाता है? ध्वनि की आवाज़ को किस स्केल पर मापा जाता है, मतलब ध्वनि नापने का स्केल क्या है? तो ऑप्शन है आपके hertz, option B mega, option C decibel and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी डेसिबल। जी हाँ दोस्तों, ध्वनि की आवाज़ को डेसिबल से नापा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का correct answer option C decibel. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, रूस के संसद को किस नाम से जाना जाता है? रूस के संसद को किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन है आपके option A yuan, option B Congress, option C Duma and option D assembly. तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन सी ड्यूमा। जी हाँ दोस्तों, रूस के संसद के लिए ड्यूमा नाम से जाना जाता है। तो ये थे दस क्वेश्चंस इस वीडियो के, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, खास करके डिफेंस के एग्जाम्स के लिए। तो कैसी लगी वीडियो आपके लिए कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इन दस क्वेश्चंस में से आपके कितने क्वेश्चन सही निकले वो भी ज़रूर बताना है। तो दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग, कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।